बात करूं वो है सेमेस्टर फाइव में। सेमेस्टर फाइव में। सेमेस्टर फाइव में इनके पास दो सब्जेक्ट्स हैं। सेमेस्टर फाइव में दो सब्जेक्ट्स हैं। एक है हमारा, देखो ऑप्शनल जो सब्जेक्ट्स हैं ना, वो हम कई बार ग्रेजुएशन के ड्यूरेशन में आसान वाला चूज़ कर लेते हैं, लेकिन आगे चल के वो हमें बहुत भारी पड़ जाता है। एक है हमारा फाइनेंशियल मैनेजमेंट और एक है मैनेजमेंट अकाउंटिंग। आप सभी जानते होंगे ऑप्शनल में है सेमेस्टर पाँच और छः में। लेकिन आप जब एमबीए करेंगे सर तो फिर आप फंस जाएंगे। एमबीए में आपको ये सब्जेक्ट मिलेगा। जब आपको एमबीए में ये सारे सब्जेक्ट्स मिलेंगे तो वहाँ पे आपको कोचिंग कहीं भी नहीं मिलेगा। तो मैं हर एक बच्चों से बोलना चाहूँगा जो भी sol में जिनके परसेंटेज ठीक ठाक है, आप भी जानते हैं एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट कहाँ से लाना है, आप आप फटाफट से वो अरेंज कर सकते हैं। आप बात करते हैं जो एडमिशन लेना चाहते हैं एमबीए, और एमबीए मैं कहता हूँ हर बच्चा कर ले ताकि फ्यूचर में पता नहीं कहाँ रिक्वायरमेंट आ जाए, किस एमएनसी कंपनी में लग जाए, किस कंपनी में अपॉर्चुनिटी आ जाए, तो उसको एफएम और अकाउंट्स भी रहेगा। लेकिन कुछ सब्जेक्ट जो ऑप्शनल है उसकी बात कर रहा हूँ। एफएम और मैनेजमेंट अकाउंट कंपलसरी किया जाएगा एमबीए के अंदर पढ़ने के लिए, तो वहाँ पे आपको बड़ी परेशानी होगी। तो बच्चे जो सब्जेक्ट को चूज़ कर रहे थे तो काफ़ी टाइम से बच्चे पूछ रहे थे हमें क्या लेना चाहिए, और बच्चों का एक क्वेश्चन होता था कि सर आसान कौन सा है। तो हम देखते हैं आगे सारा का सारा क्या प्रोसीजर्स है एमबीए का, उसके बाद हम आगे चलेंगे कि आपका डिसीजन रहेगा कि भैया हमें क्या लेना चाहिए और क्या नहीं लेना चाहिए। अभी एडमिशन स्टार्ट नहीं हुआ तो मैंने वो चीज़ें आपको एक्सप्लेन कर दिया। थोड़ी वीडियो लंबी हो गई है, आगे हम और भी इसी तरीके से वीडियो लेके आएंगे आपके लिए जो नए कोर्सेज या कुछ और आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। Thank you so much, take care, bye bye. मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। हेलो एवरीवन, आज हम देखेंगे एमबीए COURSE जो sol du ने अभी हाल फिलहाल में ही इंट्रोड्यूस किया है। इस COURSE के लिए क्या एलिजिबिलिटी है, किस मीडियम में करना चाहिए, क्या फीस स्ट्रक्चर है, कब फॉर्म भरे जाएंगे और क्या-क्या डॉक्यूमेंट अपलोड होंगे और क्या इसके स्कोप्स हैं, उसकी बात करते हैं हम। देखिए एमबीए जो है हालांकि बहुत सारे फील्ड्स में होता है, लेकिन du ने अभी क्लियरिटी नहीं करा है। बेसिकली एमबीए फाइनेंस की तरफ ये लेके जा रहे हैं, मास्टर नॉर्मल एक एमबीए करवा रहे हैं। सर एमबीए की हम बात करें तो एमबीए काफ़ी सारी यूनिवर्सिटी और भी करवाती है, कुछ प्राइवेट यूनिवर्सिटी भी है और कुछ साथ के साथ गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है like इग्नू वगैरह।
हर जगह की फ़ीस स्ट्रक्चर अलग अलग वेरी करता है, डिपेंड ऑन कॉलेज। जैसे प्राइवेट यूनिवर्सिटी की फ़ीस चार से पाँच लाख रुपए तक चली जाती है दो सालों की। सरकारी और डिस्टेंस एजुकेशन की फ़ीस दो लाख, डेढ़ लाख, एक लाख के बीच में वेरी करेगा। तो सारी चीज़ों को डिस्कस करते हैं। सर एमबीए देखिए आपने, मैं सिंपल सी बात पूछता हूँ आपसे, आप भी सोचिएगा। हमने जब ट्वेल्थ किया था तो काफ़ी सारे बच्चों का मन में नहीं रहा होगा कि हम ग्रेजुएट ग्रेजुएशन करेंगे। जब हमारा ग्रेजुएशन हो जाएगा तो काफ़ी सारे बच्चों के मन में नहीं है अभी स्टिल के एमबीए करेंगे। मैं कहूँगा एमबीए कर लो, यहाँ रेगुलर नहीं जाना, आपको बहुत अच्छा एक्सपोजर मिलेगा, खर्चा बहुत मिनिमल है, इस बात का ध्यान रखिए। एमबीए क्योंकि आपका जॉब अपॉर्चुनिटी काफ़ी एनहांस हो जाएगा इस केस में, जैसे कि क्राइटेरिया बढ़ जाएगा, जहाँ पे भी जाएंगे आपको सिर्फ इस डिग्री के वजह से 20 से पच्चीस हज़ार रुपये महीने की सैलरी में फ़ायदा होगा। महीने की सैलरी की बात कर रहा हूँ, मिनिमम। नॉर्मली ग्रेजुएट होके जाओगे आपकी सैलरी पंद्रह हज़ार से स्टार्टिंग होगी, एमबीए से जाओगे आपकी सैलरी पच्चीस हज़ार से स्टार्ट होगी। पहले तो ये क्राइटेरिया। पोस्ट भी एक डिग्री के बेसिस पे बढ़ता है हमारा, आपके पास नॉलेज क्या है वो बेसिस कई बार हमारा पीछे रह जाता है, पोस्ट डिग्री को आगे लाया जाता है। तो सर देखते हैं एमबीए के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, ज़्यादा वक्त ख़राब नहीं करूँगा। पांचवें सेमेस्टर में जो बच्चे दे रहे हैं एग्ज़ाम उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो वो समझ लेंगे। देखिए कुछ बातें हैं कि सबसे पहले एमबीए की अगर मैं यहाँ बात करूँ तो सर एमबीए जो है ना वो सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश मीडियम में किया जाएगा। तो काफ़ी बच्चे घबरा जाएंगे, सर इंग्लिश मीडियम हमने तो भाई हिंदी मीडियम से करा हुआ है तो इंग्लिश मीडियम कैसे करेंगे। पहली बात, कुछ चीज़ें जो की हाईलाइटेड है वो मैं बता दूं। सर ये दो साल का program है, दो साल का हमेशा से ही दो साल का ही रहता है, जितने भी पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज रहते हैं वो दो साल का मैक्सिमम रहता है। इसके अंदर आपका करिकुलम जो भी रहेगा यूजीसी से अप्रूव्ड है बाई दिल्ली यूनिवर्सिटी, तो ऑब्वियस से अप्रूव्ड है। Study material self learning mode, यानी यहाँ पे आप एमबीए करेंगे तो आपको ऐसा कोई स्टडी मटेरियल नहीं प्रोवाइडेड होगा, आप खुद पढ़ेंगे, सब्जेक्ट बता देंगे और वहाँ पे क्या-क्या टॉपिक्स हैं वो दे देंगे, थोड़ा बहुत आइडिया देगा, सेल्फ लर्निंग मोड पे रहेगा। लर्निंग अलॉन्ग विद जॉब, और आपको नौकरी करते करते पढ़ना है, सबसे मेन चीज़ है। फीस अफोर्डेबल है, फ्लेक्सिबल है। सर यहाँ एमबीए जो है master of business administrative program को टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया है। इसके अंदर ईयर वन है, ईयर वन के अंदर सेमेस्टर वन, सेमेस्टर टू और ईयर टू के अंदर सेमेस्टर थ्री, सेमेस्टर फोर।
ये तो थी हमारी बेसिक बेसिक जानकारी। चलिए इसके बाद हम देख लेते हैं कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, क्योंकि सबसे ज़्यादा बच्चे यही पूछते हैं सर हम एलिजिबल कब होंगे एमबीए करने के लिए। तो बड़ा सिंपल सी बात है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर हम बात करें तो ग्रेजुएशन में कम से कम 50% होना ज़रूरी है और किसी भी यूनिवर्सिटी से आपने किया हुआ हो, मिनिमम 50% आपके ग्रेजुएशन में मार्क्स होने कंपलसरी रखे गए हैं। ये मेरिट बेसिस पे एडमिशन होगा, यानी जैसे कि du के अंदर पहले एडमिशन हुआ करता था, जिसके सबसे ज़्यादा मार्क्स होंगे उसको कट ऑफ के अंदर एडमिशन ले लिया जाए, कोई एंट्रेंस नहीं है। दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर Shri Ram college of commerce यानी FMS faculty of management भी एमबीए करवाती है, बट वहाँ पे एंट्रेंस होता है और वहाँ पे एंट्रेंस होता है कैट का, उसकी बेसिस पे लिया जाता है। यहाँ पे एंट्रेंस नहीं है और I am sure के कुछ दिनों के बाद इसमें एंट्रेंस डेफिनेटली आ जाएगा। फर्स्ट टाइम लॉन्च है तो गुड अपॉर्चुनिटी फॉर यू कि आप कर सकते हैं। सर सर कैटेगरी की बात करते हैं। सर आपका जो ग्रेजुएशन का मार्क्स होगा ना उसको 80% सिर्फ वेटेज दिया जाएगा। यानी लेट सपोज आपके ग्रेजुएशन में आए 80% मार्क्स, तो du कहता है हम इसको 80% कर देंगे, यानी 64% मान लेंगे। या ऐसे समझ लीजिए आपके 100% मार्क्स आए तो du कहती है हम इसे 100% कंसीडर नहीं करेंगे, आपके मार्क्स को हम 80% वेटेज देंगे। समझ में आई बात? यानी जो भी ग्रेजुएशन में आपके मार्क्स है उसको 80% वो काउंट करेंगे। Remaining 20% weightage marks professional experience आपका हो, एनी रेप्यूटेटेड गवर्नमेंट और non government corporate governance, no objection from employer, mandatory working professionals. मतलब आपने कहीं ना कहीं नौकरी की हुई हो तो आपके लिए देखो, जिन बच्चों के कम परसेंटेज है और अगर उसके पास एक्सपीरियंस है तो वो कम्पीट कर जाएगा ज़्यादा परसेंटेज वालों को। सर वेटेज कैसे देंगे ये आपको 20% जो देंगे फ्री के, अगर आपका एक्सपीरियंस कितना है सर, मिनिमम वर्क एक्सपीरियंस 4 साल या उससे ज़्यादा है। सर 4 साल उससे ज़्यादा, आप 12वीं से जॉब कर रहे हैं तो 3 साल तो नॉर्मली हो जाता है, मान लेते हैं 11वीं से भी जॉब कर रहे हैं, जैसे भी कर रहे हैं आप, तो ये 20% मिलेगा। अगर आपका एक्सपीरियंस 3 साल का है तो 15% वेटेज देंगे। अगर आपका एक्सपीरियंस मान लेते हैं 2 साल का है तो 10% वेटेज देंगे। अगर आपका एक्सपीरियंस 1 ईयर का है तो, और अगर नहीं है तो 0। इसको एक तरीके से समझ लेते हैं, ठीक है, काफ़ी बच्चे कंफ्यूज होंगे। सपोज मेरे मार्क्स ग्रेजुएशन में ग्रेजुएशन में मेरे मार्क्स आए सपोज साठ परसेंट, तो और मेरा वर्क एक्सपीरियंस है, वर्क एक्सपीरियंस है मेरा सपोज थ्री ईयर, तो सर मेरे परसेंटेज पता है कैसे काउंट करेंगे? वो परसेंटेज काउंट करेंगे थ्री ईयर एक्सपीरियंस के लिए तो वो दे देंगे हमें पंद्रह परसेंट, और जो सिक्सटी परसेंट है ना इसका एटी परसेंट वो निकाल लेंगे, जो कि होगा दैट इज फोर्टी एट परसेंट। तो आपका परसेंटेज जो काउंटेबल होगा ना, देखिए आपका फायदा हो गया यहाँ पे, आपके सिक्सटी परसेंट थे लेकिन यहाँ परसेंटेज आपका सिक्सटी थ्री परसेंट काउंटेबल हो जाएगा एक्सपीरियंस पे, तो फायदा मिल गया ना मार्क्स का। देखो यहाँ पे, हाँ, जिन बच्चों के अच्छे परसेंटेज हैं या बेकार परसेंटेज नहीं आ पाए और उनके पास वर्क एक्सपीरियंस नहीं है तो डेफिनेटली उसका नुकसान है, ठीक है। तो ये था हमारा मार्क्स का क्राइटेरिया। सर आगे क्या कहते हैं du में, कहते हैं कि candidates do no have professional experience eligible, कोई प्रोफेशनल एक्सपीरियंस नहीं है तो उनके लिए भी कुछ ना कुछ रखा हुआ है। जैसे सर एमबीबीएस वाले भी एमबीए करते हैं, जो भी है एमडीएस चाहे जो भी प्रोफेशनल COURSE है, डिग्री, डिग्री एक्सपीरियंस हॉस्पिटल, दो साल का उसका एम्प्लॉयर मैंडेटरी केस वर्किंग होना चाहिए, प्रोफेशनल डॉक्टर और एडवोकेट। आगे चलते हैं sir, for group A officer government में जो ग्रेड ए के हैं उनके लिए ग्रेजुएशन एनी डिसिप्लिनरी में होना चाहिए। कहता है कि फॉर ग्रुप ए और no objection employer mandatory. Sir कहता है कि दो और ज़्यादा साल का कॉर्पोरेट हाउस हॉस्पिटैलिटी के अंदर आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए तो कंसिडर करेंगे। Preference will be given as a category. The reservation policy university of Delhi जो एप्लीकेबल एज पर रूल होगा, रिजर्वेशन के लिए कितने परसेंट देंगे वो, ये नॉर्मल सबके लिए है। सर अगली बात करते हैं सर, हमने देख लिया क्या COURSE है, क्या एलिजिबिलिटी है। एलिजिबिलिटी मेन था, काफ़ी बच्चों को डाउट था उसके ऊपर। सर एडमिशन की बात कर लेते हैं। सर रजिस्ट्रेशन आपको sol के साइट पे करना है, ये साइट गिवन है। आपका ढाई सौ रुपये फीस जाएगा और एस सी एस टी के लिए सौ रुपये रजिस्ट्रेशन फीस है। Admission program will be depend on eligibility fulfil merit list basis. बोल दिया कि भैया आपको मेरिट बेसिस पे दिया जाएगा, तो बहुत अच्छी बात है। जिनके परसेंटेज अच्छे थे, काफ़ी सारे बच्चों ने कोविड के ड्यूरेशन में बहुत हाई परसेंटेज गेन किया है, बट वो सोच रहे क्या करेंगे यार एमबीए करके, करो एमबीए सर करो, नहीं करोगे तो दिक्कत हो जाएगी।
चलिए सर फीस की बात करते हैं। आपका जो एक साल का एनुअल, देखिए यहाँ क्लियर करा हुआ है, एनुअल फीस स्ट्रक्चर है वो 47,500, यानी दो साल की सर फीस एक लाख रुपए मान लेते हैं, एक लाख रुपए, वैसे तो पिचानवे होता है, एक लाख रुपए आपकी फीस रहेगी दो सालों की। चलिए सर इसमें उन्होंने डाल दिया, इसको ज़्यादा डिटेल में क्या करें हम, ज़्यादा समझ के कोई फ़ायदा नहीं है, फीस लगेगी आपकी एक साल की। सर डॉक्यूमेंट क्या क्या सबमिट करने होंगे? Sir document recent photograph, signature, जो कि आप फॉर्म भरोगे तो पता चल जाएगा, टेंथ की मार्कशीट जहां से भी सेल्फ अटेस्टेड मतलब खुद को करना है, और ट्वेल्थ की मार्कशीट, इसके साथ साथ self attested graduation marksheet, experience certificate, employer claiming admission, no objection certificate, NOC from employer. तो किसी भी आप जहां जॉब कर रहे हैं वहां पे वो बस अपने लेटर हेड पे ये बातें लिख के दे देंगे, वही सर्टिफिकेट है, नो ऑब्जेक्शन रहेगा। रीसेंट और अगेन देखा जाए और क्या चाहिए सर, सेल्फ अटेस्टेड, अगर इन केस आप एससी और एसटी हैं तो सर सेल्फ अटेस्टेड आपको ये सारी चीज़ें जो है आपके सर्टिफिकेट, जो भी आपको रिलैक्सेशन मिलेगा वो मिनिमम 40% डिसेबिलिटी होनी चाहिए, तो हैंडीकैप वगैरह के लिए ये दे दिया। ये था सर हमारा क्या क्या डॉक्यूमेंट अपलोड होंगे। चलिए सर अब बात कर लेते हैं कुछ लास्ट डेट की। लास्ट डेट की बात करते हैं हम तो सर लास्ट डेट के अंदर आपका अपलोड ऑफ प्रोस्पेक्टस 5 अक्टूबर को हो गया था, रजिस्ट्रेशन स्टार्ट 7 अक्टूबर को du ने ऑफिशियली अनाउंस कर रखा है। लास्ट डेट 25 अक्टूबर है, तो प्लीज़ लेट मत करें। फर्स्ट मेरिट 27 अक्टूबर को, देखिए दो दिन बाद आ जाएगा। फिर आपका फी स्ट्रक्चर सबमिट मेरिट 27 को ही स्टार्ट हो जाएगा। सेकंड मेरिट आएगा, फिर फिर फी स्ट्रक्चर, फिर सेवन्थ, फिर यानी आपका mop up round subject availability seat के ऊपर आएगा, यानी तीन कट ऑफ निकलेगी, तीनों कट ऑफ में से एक में भी आया था तो बात क्या फ़र्क पड़ता। यहाँ तो ये है नहीं कि आपको करोड़ीमल में जाना है या रामजस में जाना है, सिंपल सी बात है, है ना सर। अब आगे बात कर लेते हैं। बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे बच्चे की बात।